हे एवरीवन, आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ do's and don't makeup. तो गाइज़, जब हम बिगनर्स होते हैं तो हमारी कॉमन सी मिस्टेक्स होती हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। कहीं ना कहीं जो मेरे पुराने मेकअप लुक हैं उनमें मैंने मिस्टेक करी हुई है और कहीं ना कहीं मैं आज भी ये मिस्टेक्स कर देती हूँ। तो आज मैं आपके साथ वही शेयर करूँगी क्या क्या मिस्टेक्स हमसे मेकअप करते टाइम हो जाती हैं और वो उसी कारण हमारा मेकअप बहुत ज़्यादा पैची लुक देता है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो यार। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ, मैं ये राइट साइड है, आपको दिख ही रहा है, ये आपको करना है। सबसे पहले अपनी स्किन को प्रेप करना है। मैं Moisturizer लगा रही हूँ और बहुत अच्छे से मतलब मसाज देनी है आपको अपने फेस पर। और दूसरी साइड मैंने क्या करा है, मैंने कोई भी Moisturizer नहीं लगाया है क्योंकि जब हम बिगनर्स होते हैं हमें नहीं पता होता है मेकअप किस तरीके से करना है। तो Moisturizer मस्ट है, आपको लगाना ही है। इसी से आपका फ्लॉलेस लुक आता है, ग्लोई लुक आता है। ओके, तो Moisturizer मैंने लगा लिया। सेकंड थिंग Primer. Primer आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। अगर आपके पोर्स, ओपन पोर्स की आपको प्रॉब्लम है और ब्लैक हेड वाइट हेड ज़्यादा हो जाते हैं तो जहाँ जहाँ एरिया आपका स्वेट करता है वहाँ आपको ये लगाना है। और आइज़ में अगर आपके क्रैक्स वगैरह आ जाते हैं मेकअप करने के बाद तो आपको आइज़ के नीचे भी लगाना है। तो बस मैं Primer लगा लूँगी। अदर साइड मैंने कोई भी Primer नहीं लगाया है, ये हमारी सबसे बड़ी मिस्टेक होती है। तो बस अब लगाते हैं Foundation. Foundation को आपको इस तरीके से अप्लाई करना होता है या फिर आप डॉट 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 करके ना दूर दूर लगाया करिए, कभी भी इस तरीके से मत लगाइए। देखिए मैंने एक ही जगह मैंने सारा Foundation लगा दिया है। और हमेशा डैप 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 करके ही आपको Foundation को ब्लेंड करना होता है, जिस तरीके से मैं करके आपको दिखा रही हूँ। डैप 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 करिए, बहुत फ्लॉलेस लुक आएगा आपका। इस तरीके से ना रगड़ के मत करिए, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ कि इधर का Foundation उधर पहुँचा दिया, उधर का Foundation इधर ले आई, मतलब इस तरीके से आपको नहीं करना है। और ज़्यादा वाइट Foundation कभी भी मत लीजिए। देखिए मैंने सेकंड साइड में वाइट Foundation लिया है। हमें कभी मतलब मेकअप से गोरा नहीं दिखना होता है, हमें जो हमारी प्रॉब्लम्स होती हैं फेस में उसे हाइड करना होता है। नेक्स्ट स्टेप है Concealer. Concealer जिस तरीके से मैंने लगाया हुआ है, आप इसी तरीके से कम Concealer लगाइए। कभी भी जो मैं दूसरी आंख में आपको दिखा रही हूँ बहुत ज़्यादा Concealer इस तरीके से सीधे मत लगाया करिए, हल्के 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 थोड़ा थोड़ा लीजिए और बस उसी तरीके से आप लगाइए। इसके बाद ब्लेंडिंग की बात आ जाती है। ब्लेंडिंग आपको dab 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 करके ही करनी है। और जो मैं आपको सेकंड साइड में दिखा रही हूँ ब्लेंडिंग उस तरीके से नहीं करनी है, रगड़ के कुछ भी नहीं करना है आपको फेस में। हमेशा ना बहुत सॉफ्ट हाथ से ब्लेंडिंग करनी है आपको, वो खुद बैठ जाएगा यार स्किन में, टेंशन वाली कोई भी बात नहीं है। तो अब नेक्स्ट स्टेप है पाउडर का। पाउडर भी आपको डैप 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 करके रखना है स्किन पर, बिल्कुल भी आपको अपनी स्किन पर रगड़ कर नहीं यूज करना। आप देख सकते हैं मैं डैप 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 कर कर ही लगा रही हूँ। और सेकंड साइड मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरीके से, क्योंकि जब हम बिगनर्स होते हैं ना हम गलतियाँ कर देते हैं यार। और उसके बाद देखिए मैं ब्रश किस तरीके से चला रही हूँ, बस आपको वो साफ़ कर देना होता है, इस तरीके से लगता है उस टाइम, लेकिन नहीं, हमें वो डैप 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 करके ही उसे क्लीन करना है और थोड़ी देर Baking Powder को रखे रहने देना है स्किन में, उसके बाद डैप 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 करना है।
अब ये माथे में मैं लगा कर आपको दिखा रही हूँ, ये भी आपको डैप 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 कर कर ही स्किन में लगाना है और बहुत कम क्वांटिटी आपको यूज करनी होती है। ये नहीं कि आपने पफ पकड़ा और ले शुरू हो गए, भाई इतना सारा लगा दिया और मतलब स्किन में वो भी बैठ जाएगा, बट वो बहुत पैची सा, बहुत अजीब सा लगेगा। ऐसा नहीं है कि वो मतलब कुछ गलत ही हो जा रहा है, मेकअप बहुत तरीके से किए जाते हैं, ऐसा नहीं है कोई साइड उसकी रॉन्ग नहीं होती है, बस ये है कि जो अच्छी होती है वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब मैं आपको मस्कारा लगा कर दिखा रही हूँ। कर्ल ना हमेशा करिए आप, हमेशा कर्ल ज़रूर करना है। आप खुद आइज़ में फ़र्क देखिए और जो एक्सेस होता है ना ब्रश में लगा हुआ उसको रिमूव कर दीजिए, उसके बाद मस्कारा अप्लाई करिए। तो आप मस्कारा ना मेरा खुद देखेंगे बहुत अच्छा लगता है, जबकि मेरी आईलैशेस ना बहुत छोटू सी है, मतलब काफ़ी कम है ग्रोथ मेरी आईलैशेस की, शायद सारी ग्रोथ मेरी हेयर्स में ही आ गई है। <laughs> और नीचे की पलकें बिल्कुल मत भूलिए, स्ट्रेच करके वहाँ पर लगा लिए। और डायरेक्ट मस्कारा ना कभी मत लगाइए यार, मतलब बिल्कुल आपको पता भी नहीं चलेगा आपने कुछ अप्लाई करा है। आप खुद देख सकते हैं मतलब आईलैशेस कैसी दिख रही है यार, बहुत अजीब सी। अब दूसरी आंख देखिए मेरी कितनी ज़्यादा मतलब ओपन अप सी लग रही है, है कि नहीं है। तो बस इसके बाद हाँ, मस्कारा लगाने के बाद ना आइज़ में आप कुछ ना कुछ ज़रूर लगाइए, चाहे वाइट Kajal, चाहे सिल्वर, चाहे ब्लैक। आप खुद आइज़ में फ़र्क देखिए, वो वाली आँख देखिए, ये वाली आँख देखिए, आपको खुद फ़र्क नज़र आ रहा होगा। अब बारी आती है Eyebrows फिल करने की। सबसे पहले आप कॉम्ब करिए आईब्रोज़ में, डायरेक्ट फिल करना बिल्कुल भी मत स्टार्ट करिए। उसके बाद सेंटर से आप लोग फिल करना स्टार्ट करिए और फ्रंट से ना ब्रश को ऊपर की तरफ कॉम्ब करते हुए लगाइए। और कभी भी Concealer लगाना बिल्कुल मत भूलिए, इससे क्या होगा आपकी आईब्रोज़ ना पॉपअप होके आएंगी। और ये देखिए दूसरी साइड में आपको क्या करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल एकदम आपने डार्क शेड ले लिया और लेस शुरू हो गए। पहले बाहर की आउटर लाइन कर ली, उसके बाद अंदर फीलिंग कर रहे हैं, जैसे मतलब क्लास के बच्चे कहते हैं ना वैसे कुछ। तो देखिए कितना ज़्यादा डार्क अजीब सा लग रहा है वो। और कभी भी Lipbalm लगाना बिल्कुल मत भूलिए, अगर आपको Lipstick लगानी है तो Lipbalm बिल्कुल भी मिस मत करिए। और Concealer कॉन्टोरिंग, सॉरी Concealer नहीं, कॉन्टोरिंग हमेशा डैप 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 करके ऊपर की तरफ कान की तरफ ले जाइए, इस तरीके से करिए। कभी भी ना होंठ की तरफ बिल्कुल मत लेकर आइए, क्योंकि ये मिस्टेक्स मैंने भी करी हैं कहीं ना कहीं और आपने भी करी होंगी। और चिन में ज़रूर Contour करा करिए डबल चिन छुपाने के लिए। और ये इस डायरेक्शन से करा करिए चिन के वहाँ पर जो चीक्स के नीचे साइड होती है आपकी यही डायरेक्शन आनी चाहिए। कभी भी मतलब कुछ भी तरीके से कॉन्टोरिंग मत करा करिए, कॉन्टोरिंग करने के एक तरीका होता है उसी तरीके से करा करिए। और फोरहेड बिल्कुल मत भूला करिए, थोड़ा बहुत कर लिया करिए। और नोज के लिए ज़रूरी नहीं है आपको वही ब्रश यूज करना है, आप कोई भी पतला सा ब्रश ले सकते हैं और उससे ना बारीक सी कॉन्टोरिंग करा करिए। इससे आपकी नोज़ ना बहुत ज़्यादा मतलब पतली सी लगेगी, सुंदर लगेगी। और दूसरी साइड देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, उसी ब्रश से लै कॉन्टोरिंग कर ली नोज की। इतना मोटा ब्रश कैसे कॉन्टोरिंग हो सकती है यार। तो बिगनर्स होते हैं हम लोग ये मिस्टेक कर ही देते हैं यार, मैंने भी करी है। <laughs> तो आज मैं आपको बता रही हूँ, जबकि मैं कर चुकी हूँ खुद भी मिस्टेक, इसीलिए आप लोगों को बता रही हूँ। Blush हमेशा और डैप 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 करके ऊपर की तरफ अप्लाई करा करिए।
स्माइल बना के गोलू सा मत रख दिया <laughs> करिए गाल के ऊपर, जिस तरीके से मैंने रख के दिखाया है। और कभी भी ज़्यादा डार्क Blush मत लगाइए, बहुत लाइट सा रखिए और नोज में, चिन में थोड़ा थोड़ा ज़रूर लगाया करिए। इससे क्या होगा, मतलब नेचुरल सा ग्लो लगेगा फेस पर, जो रेडनेस है वो नेचुरल सी लगेगी। और मैंने Lipbalm लगा लिया था तो बस मैं Lipstick लगा रही हूँ। Lipstick हमेशा आप पहले लिप लाइनर की तरह लगाइए, उसके बाद अंदर फिल करा करिए। डायरेक्ट अगर आप लगाएंगे तो वो फैल भी सकती है, मेरा हाथ सेट है इसलिए फैली नहीं, बट फैल भी सकती है, इसलिए पहले लाइनर की तरह ड्रॉ कर लीजिए, उसके बाद लगाइए। ये मैंने सेटिंग स्प्रे लगाया है, बिल्कुल भी मत छोड़ा करिए, ज़रूर लगाया करिए। अगर आप मेकअप कर रहे हैं तो ये लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे आपका मेकअप सेट रहेगा। अब बारी है Highlighter की। Highlighter के लिए देखिए मैंने एक पतला सा ब्रश लिया हुआ है, फ्लफी सा, उससे मैं Highlighter लगा रही हूँ ऊपर की डायरेक्शन में। और आईब्रोज़ आप देखिए मैंने उतनी हाईलाइट करी जितनी मुझे ज़रूरत है। नोज़ मैंने हाईलाइट कर ली, लिप्स के ऊपर हाईलाइट कर लिया। आइज़ का कॉर्नर बिल्कुल भी कभी मत भूलिए, उससे आपकी आइज़ ओपन अप लगती है। दूसरी जगह मैं क्या कर रही हूँ, मोटा सा मैंने ब्रश ले लिया और पूरा चीक्स मैंने हाईलाइट कर दिया। अरे भाई इतना हाईलाइट नहीं करना <laughs> होता है, हम लोग मिस्टेक्स करते हैं यार जब हम स्टार्ट करते हैं। और आईब्रोज़ देखो मैंने कितनी बड़ी हाईलाइट कर दी थी वो वाली। और इस साइड का आप फेस देखिए, उस साइड का फेस देखिए, आपको खुद पता चलेगा यार मेकअप में कितना फ़र्क है। ये भी अच्छा लग रहा है, बट आप जब रियल में इसको देखते हो ना आप डर ही जाते, वो बहुत नेचुरल लुक आ रहा है और ये बहुत अजीब लग रहा है। तो बस गाइस यही थी आज की वीडियो। मैंने भी ये कभी ना कभी मिस्टेक्स करी हुई हैं, इसीलिए मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। आप भी अगर करते हैं तो इन्हें सुधार लीजिए, ये ज़रूरी है सुधारना। तो बस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। तो that's it guys, यही थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेके आती रहूँगी, हेल्पफुल वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आती रहूँगी। जल्दी ही मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, take care, love you.